आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। यार ये बहुत बढ़िया आर्टिकल था टाइम्स ऑफ इंडिया में, बहुत बढ़िया। नूरा कुश्ती, ऐसा लग रहा है कि ईरान और इसराइल की फाइट fixed है। आपको याद है डब्ल्यू डब्ल्यू ई में, या Noora Kushti बेसिकली पर्शिया से ही आया है। गैंजेटिक प्लेन जो हमारे नॉर्दर्न प्लेन है ना, उसमें काफ़ी ज़्यादा ये होता है। अब इसका मतलब ये है कि pretending to a fight, W W E में जब हमको लगता था अबे चोक स्लैम मार दिया, खेल खत्म, उतने उसने गोल्डबर्ग ने स्पीयर मारा ब्रॉक लेसनर को, ब्रॉक लेसनर ने एफ फाइव दे दिया तो हड्डी पसली टूट गई, ऐसा लगता था ना, खून आता था, हथौड़ा। मेरे एक दोस्त ने बता दिया था कि जो रिंग होती है उसके अंदर लोहा लगा रहता है। मैंने कहा अरे बाप रे बाप। लेकिन बाद में हमको पता चला कि सब बहुत बचपन हमारा मजा तो बहुत आया, लेकिन बुरी तरीके से काटा है डब्ल्यू डब्ल्यू ई वालों ने हमारा। तो ये हमको धीमे धीमे समझ में आया। तो यहां पे भी कुछ ऐसा ही लग रहा है कि ये नूरा कुश्ती जैसा कुछ है, ठीक है ना। देखिए ये डेंजरस है, ईरान इजराइल वॉर डेंजरस है, लेकिन कुछ चीजें ऐसी हैं, कुछ इंडिकेशंस ऐसे हैं जो आपको ये बताते हैं कि भाई देखो कुछ तो गड़बड़ है दया। ऑयल प्राइसेस देखिए, अगर वॉर होता है तो सबसे ज्यादा फायदा पता किसको होगा? रशिया को, ईरान को, इनफैक्ट अमेरिका और इसराइल को भी, है ना, इन सबको फायदा होने वाला है। वॉर में उन देशों को हमेशा फायदा होता है, एक तो जो तेल बनाते हैं जिनके पास एनर्जी है, और दूसरा जो हथियार बनाते हैं। वर्ल्ड वॉर वन में अमेरिका ने पहले लड़वा दिया, कहता ठीक है तुमको भी हथियार देंगे, तुमको भी हथियार देंगे। फिर 1917 में अमेरिका कूदा, एक साल के अंदर वॉर खत्म हो गई। वर्ल्ड वॉर टू में भी यही हुआ कि पहले दो साल तो अमेरिका बोल रहा था कि तुमको भी हथियार देंगे, तुमको भी हथियार देंगे, ठीक है ना, तो लड़वा दिया। फिर 1942 मतलब 1941 वही 9 दिसंबर को अमेरिका कूदा, दो साल दो साल में वॉर खत्म हो गई। मतलब एक साल में ही वो जर्मनी हारना शुरू हो गया था, इटली भी। तो अगर हम बात करते हैं तो वॉर में इन दोनों देशों का फायदा सबसे ज्यादा होता है। अब इजराइल देख लीजिएगा, खूब पैसा छापेगा, उसका जो एयर डिफेंस सिस्टम है ट्राइड एंड टेस्टेड है, हमको चाहिए हमको चाहिए, सब खरीदेंगे, है ना। टेक्नोलॉजी चाहिए, हाँ ले लो, पैसे दो ले लो, कोई दिक्कत नहीं है। और ईरान तो ऑयल से पैसा छापेगा ही छापेगा। ईरान के ऊपर अभी सैंक्शंस लगे हुए हैं, आपको पता ही है। तो सबसे पहले क्या क्या चीजें हैं, ठीक है, जो हमको थोड़ा सा ये इंडिकेट करती हैं। देखिए बहुत कम पॉसिबिलिटी है नेक्स्ट टू, क्योंकि देखिए इतना एक्सट्रीम में कोई नहीं जाएगा, बट ये आर्टिकल मुझे बड़ा इंटरेस्टिंग लगा। सबसे पहले तो ईरान के एम्बेसी को उड़ा दिया। अच्छा, ईरान के एम्बेसी में को जब उड़ाया तो अभी तक इसराइल ने नहीं बोला कि हमने उड़ाया, तो किसने उड़ाया है? बारह लोग मरे, जिसमें सात ईरान के जनरल्स थे, और इसमें दो जनरल वो थे जो ईरानियन रेवोल्यूशनरी गार्ड कॉर्प्स है, उसमें सबसे डेंजरस फोर्स है अल कुद्स। जैसे हमारी इंडियन आर्मी है ना, तो उसमें पैरा मिलिट्री कमांडोज बहुत तगड़े होते हैं, मार्कोस, गरुड़, ठीक है, तो इसमें अल कुद्स है। तो दो जनरल इनके थे अल कुद्स के। अब ये कुद्स फोर्स जो है ये डायरेक्टली रिपोर्ट करते हैं ईरान के सुप्रीम लीडर अली खोमेनी को, ठीक है ना। तो ये जनरल उनको रिपोर्ट करते थे, तो अब इनकी भाई इनको मारा गया, तो एक बहुत डेंजरस चीज। लेकिन सबसे पहले आपको बता दूं कि इस 1 अप्रैल को हमला हुआ, उसके बाद ईरान ने बोला कि हम हमला करने वाले हैं, यानी कि एडवांस में ही इसको अनाउंस कर दिया गया और 13 दिन तक हमला नहीं हुआ। यह भी आपको याद रखना है। हमला 14 अप्रैल का हुआ है, जब सब कुछ मामला सेटल हो गया था। कैसे सेटल हो गया था? पूरी दुनिया को यह पता था, पूरी दुनिया को यह पता था कि ईरान हमला करेगा। अमेरिका ने इजराइल को पहले ही बता दिया था। इनफैक्ट ईरान ने क्लॉज 51 यूनाइटेड नेशन चार्टर का यूज किया और बोला कि हम सेल्फ डिफेंस में यह हमला कर रहे हैं। खबरों की माने तो ईरान ने भी सऊदी को बता दिया था, अमेरिका को बता दिया था कि हम हमला करने वाले हैं। तो मेजर वर्ल्ड कैपिटल्स को इसका अंदाजा था कि भाई, और including India, travel advisory India ने जारी कर दी थी, ठीक है, कि हमला होने वाला है, देख लो। सेकंड पॉइंट जो बहुत इंपॉर्टेंट है, इंफॉर्मेशन एकदम बढ़िया। अब इजराइल ने देखिए इंफॉर्मेशन आई, ईरान ने हमला नहीं किया, जैसे हमास ने बिन बोले हमला कर दिया था, ईरान ने पहले खबर फैला दी कि हम हमला करेंगे, ठीक है, क्योंकि ईरान भी डायरेक्ट युद्ध में तो आ नहीं सकता। जब यह खबर फैली तो स्टेप टू क्या, इजराइल ने लॉकडाउन लगाना शुरू किया। इजराइल ने सब बंद कर दिया कि भाई देखो हम एडवाइजरी जारी कर रहे हैं, ईरान कभी भी हमला कर सकता है, तो सब घर के अंदर घुस जाओ। उसने सारे अपने एयर डिफेंस सिस्टम एक्टिवेट कर दिए। कभी आपने ऐसा देखा है कि कोई देश हमला कर पहले से अनाउंस कर दे, सारे प्लान पहले बता दे, ठीक है, कैसे हमला, ये तक पता था कि ड्रोन्स और मिसाइल से हमला करेगा, सारे प्लान पहले। माना कि सीआईए जो है ये बड़ा एक्टिव है, बट यहां तो ईरान ने ही बोला सबको, ठीक है, कि हम हमला करने वाले हैं। अब जब अटैक आया, ठीक है, शायद सैटरडे नाइट को, अब आप ये देखिए कि Israel Israel air defence system तो प्रिपेयर थे, अमेरिकन, ब्रिटिश और फ्रेंच फोर्सेस भी प्रिपेयर थी, इनफैक्ट सऊदी और जॉर्डेनियन डिफेंस सिस्टम भी प्रिपेयर्ड थे। सबको पता था, ऐसा लग रहा था कि इसी टाइम पे इतने ड्रोन्स आएंगे और सारी के सारी मिसाइल्स और ड्रोन को इंटरसेप्ट कर लिया। 99.9% मतलब एक भी ड्रोन नहीं गया। एयरबेस को थोड़ा नुकसान पहुंचा है, तो वही होता था ना कि जब हम डब्ल्यू डब्ल्यू ई नुकसान थोड़ा बहुत पहुंचाना भी होता था ताकि दुनिया को लगे कि असली फाइट हो रही है, तो थोड़ा बहुत यहां पे नुकसान पहुंचा है, बाकी कुछ भी नहीं हुआ, ठीक है, मस्त है सब, कोई भी कैजुअलिटी नहीं हुई। और उसके बाद ईरान ने क्या बोला, लड़ाई लड़ाई माफ करो। इजराइल ने बोला ओके, अमेरिका ने बोला ऐसा है कि हम तुम्हारे साथ कोऑर्डिनेट नहीं करेंगे, जितना करना था कर लिया। तो एक तरीके से सबने मिट्टी डाल दी है कि हमले पे हमला, हमले का जवाब हमले से, है ना। तो ये चीज है। यूनाइटेड नेशंस में ईरान का परमानेंट मिशन बोलता है कि देखिए मैटर कंक्लूड हो गया है, सीधा कि बस हमने कर दिया, हमने हमको हमला करना था बस। लोग नाच रहे, गा रहे कि हमला कर दिया, हमला कर दिया, बोले कि हाँ हो गया बस ठीक है। अब अगर इजराइल हमला करता है तो हम बम मारेंगे।
ये चीज है। तो ऐसे ही फेस ऑफ हमको ईरान पाकिस्तान में भी देखने को मिला था। जब आपको याद होगा कि ईरान का जो सिस्तान बलूचिस्तान है, ठीक है, जैश अल अदल जो आतंकी ग्रुप है वो बहुत काम करता है पाकिस्तान मतलब ईरान के खिलाफ, तो ईरान ने उनको उड़ा दिया था। अब पाकिस्तान के बलूचिस्तान पे हमला किया था। अब पाकिस्तान ने भी, और उस समय दोनों देश जो है वो मिल रहे थे, दो दिल मिल रहे हैं मगर चुपके चुपके, और बीच में ही पता चला कि ईरान ने हमला कर दिया। तो जब ऐसा हुआ, ये 18 जनवरी की दोस्तों खबर है, 16 जनवरी को सबको ये जो रीजन है ड्रोन्स पे हमला किया, मिसाइल अटैक किया जैश अल अदल जो आतंकी संगठन है, काफी समय से एक्टिव है, सन्स ऑफ गॉड जिसको बोला जाता है, जा, जानदुल्ला, ठीक है, जंदुल्ला मतलब। तो अब क्या हुआ कि जैसे ही दो दिन बाद पाकिस्तान ने हमला कर दिया, हमला हो गया, इधर तुमने मारा इधर हमने मारा। उसके बाद अब्दुल हनी, अब्दुल हनिया जो ईरान के फॉरेन मिनिस्टर है, हुसैन अब्दुल हनिया, वो कहते हैं लड़ाई लड़ाई माफ करो, आओ हाथ मिलाओ, आप आओ, come on, yes new year आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, चलो मिट्टी डालते हैं इस युद्ध पे। हो गया, हमला हमने कर दिया, तुमने हमला कर दिया, मैटर सॉर्टेड, बस तुम तो हमारे भाई हो। ये बात हुई कि हमला करने के बाद कह रहे कह रहे तुम तो हमारे भाई हो, कोई बात नहीं, हम अपनी जो चीजें हैं वो ऐसे ही करते रहते हैं। ऐसे ही तो ये जो पाकिस्तान पे हमला हुआ था, मैंने पूरा लेक्चर भी किया है, ठीक है। तो आप ये समझिए कि यहां पे ऑलरेडी यूक्रेन में वॉर चल रहा है और गाजा में वॉर चल रहा है। वर्ल्ड वॉर थ्री दो ही चीजों की वजह से, ये जो पूरा इसराइल का रीजन है, वेस्ट एशिया का रीजन, अगर ये अनस्टेबल हो जाए, जो कि हो गया है, यूक्रेन रशिया और इंडिया पाकिस्तान और चाइना, यही तीन एक ऐसे मुद्दे थे जो वॉर को छेड़ सकते थे। तो एंटिसिपेशन था और यही हुआ। एयर स्पेस पहले ही बंद कर दिया, अब देखिए एयर स्पेस खोल दिया। भाई देखो एयर स्पेस क्यों बंद किया जाता है? प्लेन जा रहा है, मिसाइल भी जा रही है साथ में, तो मिसाइल प्लेन को लग सकती है, तबाही हो जाएगी। तो सबसे पहले एयर स्पेस बंद किया जाता है कि कोई फ्लाइट ना उड़े, राइट। क्रूज मिसाइल होती है, बैलिस्टिक मिसाइल, क्रूज मिसाइल सीधे ऐसे चलती है, बैलिस्टिक मिसाइल प्रोजेक्टाइल मोशन में जाती है 45 डिग्री पे। तो हमको ये समझना पड़ेगा कि एयर स्पेस अब खोल दिया है, कैसे हो सकता है? क्योंकि ईरान एक ऐसा देश तो है नहीं। आप ये समझिए कि अगर बहुत भयानक दुश्मनी होती, जो कि है, ऐसा नहीं है, तो प्रॉब्लम बहुत ज्यादा हो जाती, क्योंकि फिर बिना बताए हमले होते हैं, किसी को भी मार देंगे वो, और ऐसा पहले हमने देखा है। बट अब इसराइल ने एयर स्पेस खोल दिया, तो इसका सीधा सीधा ये संकेत है कि अभी तो इसराइल हमला नहीं करने वाला। और इसराइल ने बोल दिया कि भाई देखो हम हमला करेंगे, लेकिन वक्त हमारा होगा, समय हमारा होगा। वॉर कैबिनेट ने बेनी गैंट्स ने बोला भी कि भाई हमला कर देते हैं। बेंजामिन नेतन्याहू मुकर गए कि नहीं नहीं, अमेरिका ने भी अब सपोर्ट, बहुत प्रेशर है इसराइल के ऊपर कि तुम हमला नहीं करोगे, तुम हमला नहीं करोगे, बस चुप जब बैठोगे तुम, जो हो गया सो हो गया। तो ये बात बोली गई है यहां पे। अब देखिए इसमें सबसे इंपॉर्टेंट आता है ऑयल। देखिए अगर मान लीजिए कि ऐसा कुछ होता है तो ऑयल की सप्लाई जो है वो इफेक्ट होगी, तेल के प्राइसेस घटेंगे बढ़ेंगे, तो इसमें सबसे फायदा, सबसे ज्यादा फायदा किसको होगा? ईरान को ही तो होगा, क्योंकि ईरान के पास तेल के भंडार है। अमेरिका को भी होगा, जो जो तेल प्रोड्यूस करते हैं उन सबको फायदा होगा। तो फाइनेंशियल मार्केट में भी कुछ खास असर नहीं पड़ा, ठीक है ना, अगर हम देखते हैं। लेकिन हाँ, ये क्रैश हो सकता है अगर इसराइल हमला करे तो, लेकिन कुछ भी नहीं, सब चंगासी। 15 से 20 परसेंट जो है वो रशिया से आती है। तो अगर आप देखो तो आधी 50 परसेंट जो ऑयल सप्लाई है पूरी दुनिया में वो ऐसी जगह से आ रही है जहां पे ऑलरेडी युद्ध चल रहे हैं, पैसे ज्यादा हो गए हैं। हायर ऑयल प्राइसेस मतलब क्या होगा कि मुश्किल होगा। अभी अगर हम बात करते हैं तो इन्फ्लेशन जो है वो कंट्रोल में है, महंगाई कंट्रोल में है, लेकिन अगर वॉर होता है तो इन्फ्लेशन, भाई मैंने क्या बताया कि वॉर में जो वेपन बेच रहे हैं तो इसराइल को तो इस वॉर से बहुत फायदा होगा क्योंकि इसराइल के वेपन कारगर साबित हुए हैं, ठीक है। और अगर ये वॉर होता है तो ईरान की भी तेल की भी सप्लाई बढ़ेगी तो उनको भी फायदा होगा कि हमसे ले लो। स्ट्रेट ऑफ हॉर्मोज ब्लॉक कर दिया तो और ज्यादा प्रॉब्लम होगी। ये चीजें हैं। ग्लोबल सप्लाई चेन की अगर बात करें तो हूती पायरेट्स ने already Aden Red Sea Arabian Sea route पे इसको कब्जा में करके रखा हुआ है, यहाँ पे प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं। अभी ईरान ने सत्रह इंडियंस को बंदी बना के रखा हुआ है, जो इसराइल का शिप था जो कि मुंबई आ रहा था उसको अपने कब्जे में लिया, ठीक है ना। तो अगर दो देशों की बात करें तो फुल स्केल वॉर का नेगोशिएशन जरूरी है, वरना सप्लाई चेन खतरे में जाएंगी बहुत ज्यादा और इससे सबको नुकसान होगा। ईरान को भी पैसा मिलता है, ऐसा नहीं है, ठीक है। मैंने क्या बताया, हूतीज हैं स्ट्रेट ऑफ हॉर्मोज में, ईरान तो है ही है, बाब अल मांदेब में हूतीज एक्टिव है, यमन में ऊपर हिजबुल्लाह है, लेकिन अभी बैलेंस ऑफ पावर सब चल रहा था काम। हमास में युद्ध हुआ तब भी कोई शिप को रोक नहीं रहा था, सबके शिप यहां से आ रहे थे जा रहे थे, सब था। लेकिन अगर ऐसा कुछ हुआ तो भाई इसमें गल्फ कंट्रीज के साथ साथ ईरान को भी मुश्किल मुश्किलात पैदा होंगे, आप समझ सकते हो। और भारत के लिए तो सबसे बड़ी दिक्कत हो जाएगी अगर ऐसा हुआ तो। भारत, आपको पता है, जैसे हालांकि ईरान से अभी 2021 में हमने बोला कि चलो बिजनेस रुपया में करते हैं, ठीक है, हमारी लोकल करेंसी में, मतलब डॉलर से हटाओ डिपेंडेंस, बहुत जरूरी है डी डॉलराइजेशन, ताकि अमेरिका की अमेरिका की पावर पूरी डॉलर में ही तो छुपी है। जिस दिन ये कोलैप्स हुआ उस दिन अमेरिका खत्म। तो पैसे का चक्कर बाबू भैया, पैसे का चक्कर। तो हर दस, अगर दस डॉलर इंक्रीज होगा, भारत को 0.5 परसेंट करंट अकाउंट डेफिसिट का झेलना पड़ेगा। तो भारत के लिए तो डिजास्ट्रस साबित होगा। इसीलिए भारत ने तुरंत बोला कि भाई डी एस्केलेशन करिए, कुछ भी करके आप युद्ध को रोकिए, चाहे जो भी हो जाए। अच्छी बात यह है कि भारत के कैपिटल मार्केट्स ने ऑयल शॉक्स आए ना आए, बट वो कैपिटल मार्केट ठीक रही है, यानी कि पैसा आता रहा है बाहर से। तो करेंट अकाउंट पे या फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व पे इतनी ज्यादा प्रॉब्लम नहीं, जैसे लेबनान वॉर 2006 में हुआ था जब इसराइल और हिजबुल्लाह आपस में भिड़ गए थे, तब इसराइल का ऑपरेशन पिलर ऑफ डिफेंस 2012 में जब लॉन्च हुआ था तो ऑयल प्राइसेस जो है वो मुश्किलात हुई थी, लेकिन भारत का ठीक ठाक मतलब इंपैक्ट को भारत ने झेल लिया था, कोई इतनी बड़ी दिक्कत नहीं हुई। तो अभी ऑयल प्राइसेस ठीक है, भारत जो है और भी ऑप्शंस देख रहा है, भारत ईरान से भी डील कर लेगा, कर ही रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। तो बेस्ट केस सिनारियो यही लगता है, Noora Kushti fixed fight.
जो है ठीक है, सही है भाई, हम तो यही चाहेंगे कि फाइट fixed ही हो ताकि एस्केलेट ना हो। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। जैसे Siddhant Agnihotri चैनल को। हाँ, एक और चीज, हमारा क्राइम अफेयर्स का चैनल है, आज मैं लेक्चर दूंगा कि क्या सलमान खान मार दिए जाएंगे, तो डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में लिंक दिया है, आज वो लेक्चर अपलोड होगा, उस पर डेली अब लेक्चर अपलोड होंगे। कल भी मैंने एक लेक्चर डाला था। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.